जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ लोगों को कितना भी समझा दिया जाए, कितना भी बता दिया जाए, लेकिन वो अपने रास्ते बदलने वाले नहीं होते। उनको लगता है केवल इस सोच में पड़े रहते हैं कि आगे अब क्या होगा, लेकिन वो भूल जाते हैं कि अभी वर्तमान में जो उसके सामने स्थिति है उस पर कितना काम किया जाए। वो केवल इसी चक्कर में लगे रहते हैं कि सीटेट का एग्ज़ाम कब होगा, डीएलएड का फाइनल एग्ज़ाम कब होगा, बीएड का फाइनल एग्ज़ाम कब होगा, फॉर्म आएगी तो कब आएगी, अगर हो भी जाएगी तो उसके बाद मैं सीटेट क्वालिफाई कर पाऊँगा कि नहीं, अगर वो भी क्वालिफाई हो जाएगी तो उनको और यादाश्त में तेज़ी आ जाती है और सोचते अगर मैं क्वालिफाई कर भी गया और केबीएस अगर ना हुआ तब क्या होगा, अगर पाँच साल केबीएस एनबीएस आया ही नहीं तब क्या होगा। वो भी अगर हो जाते हैं तो और सोचते हैं कि अगर मैं पास कर जाऊँ, मेरे सामने तो हज़ारों लोग बैठे हुए हैं पाँच साल से दस साल से, तो मुझे होगा नौकरी है इसकी कोई गारंटी है। यानी उसकी पूरी ज़िंदगी इसी जो होती है उधेड़ बुन में ही गुजर जाती है। यानी उसकी जो मेन शक्ति थी, जो उनकी योग्यता थी, जो उनके पास एक एनर्जी था, जो एक लेवल था जो युवाओं में होती है, उस चीज़ को, उस एनर्जी को वह केवल व्यर्थ की बातों में बेकार कर देते हैं। जबकि वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि एग्ज़ाम लेना, एग्ज़ाम देना, ये जो है यह तभी संभव है जब उस तरीके का कोई ना कोई सूचना वो भी वेबसाइट पर सही तरीके से आ जाएगी। लेकिन पता नहीं उनको कौन सी दिमाग में चीज़ें बैठ जाती है कि वो दिन रात एक एग्ज़ाम के बाद दूसरे एग्ज़ाम के बारे में सोचने में गुजार देते हैं, जहाँ पे वो पढ़कर अगर एक सेट मारते या अपनी कमजोरियों को दूर करने पर समय देते तो उनकी एग्ज़ाम भी अच्छे होते और उनको सफलता भी जल्दी जल्दी से उनको प्राप्त हो जाती। लेकिन ऐसा करेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी आदत है, उन्हें मज़ा आता है केवल टाइम पास करने में। और अगर उनके सामने निगेटिव बात कर दीजिए तब तो उछल के लगता है कि एकदम चार तल्ला कूद जाएंगे। यानी उनको लगता है कि वास्तव में ये मेरे साथ ही नहीं सबके साथ हो रहा है, जबकि किसी के साथ ऐसा हो नहीं रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं एक बार फिर से आपको यह सूचना दूं कि अगर आप जीवन में ऊंचाइयों को प्राप्त करना चाहते, केवल जिंदगी जीना, खा पीकर मर जाना या अपने बाल बच्चे को पाल लेना ही जिंदगी नहीं है। जिंदगी कहीं उससे भी ऊपर है जो कि मानवता होती है। अगर आप चाहते हैं कि हम ऊंचाई को प्राप्त करें, हम किसी के लिए प्रेरणा बने, हम किसी की जिंदगी में दो पल सुख का पल की खुशियाँ उनको दे, तो आपको करना पड़ेगा। जिस चीज़ का आपने लक्ष्य बनाया है, जिस चीज़ का आपने फॉर्म डाला है, जिस चीज़ का आप तैयारी कर रहे हैं, आप उसके एग्जाम पर कम सोचकर और आप अपनी तैयारी के बारे में ज़्यादा बेहतर सोचें। और जो एग्ज़ाम होना होता है वह नोटिफिकेशन आती ही रहती है, वो गवर्नमेंट अपने वेबसाइट पर वो डालती ही रहती है, इसीलिए वह आपके हाथ में नहीं है। क्या आपके कहने से क्या एग्ज़ाम उसी दिन हो जाएगा? क्या आपके कहने से कि दिसंबर में होगा, जनवरी में होगा, हो जाएगा? जब उनको होना होगा वो होगा ही, और नोटिफिकेशन भी आएगी, और जब आएगी तो सबको पता चलेगा। तो फिर इस तरह की बातें करने से कोई फायदा नहीं है। तो आज से एक बार फिर से आप प्रण लीजिए एक बुलंदी के साथ कि हम इन सब बातों में नहीं पड़ेंगे और मैं अपनी पढ़ाई दिलो जान से करूंगा, पूरा तन मन धन सब लगा दूंगा और मैं उस तरीके का तैयारी करूंगा जिसके सामने दूसरा आने के लिए भी सोचेंगे। तो तैयार हो जाइए और आज से ही मन को इसी समय से, कल पर न छोड़कर आज और इसी समय इसी पल से आप लग जाए इस तैयारी में और देखिए आपकी मंजिल कितना जल्दी मिलती है।